मानेनिया सदस्योगा, सभी का नमस्ता इस नए सदल भवन हुए, ये मेरा पेहला सम्भधन है आज की अम्रुतकाल की शुरुवात में ये भव्य भवन बना है यहाँ एक भारत से इस्ट भारत की मेहक भी है भारत की सभ्यता और सवंस्कृति की चेतना भी है इसमें हमारी लगतंत्रीक और संक्षवध्यो परमपराओं के सवनमन का प्रोण भी है शाथ ही एकिस्वीशदी के नही भारत के लिए नही परमपराओं के निर्मान का संकल्भ है मुझे पूरा बिश्वा से कि इस नहीं होवन में नीतियों पर स्वार्थक संबाद होगा एसी नीतियां जो आजादी के अमृत काल में विक्सित भारत का निर्मान करेगी मैं आप सोभी को अपनी सुप कमनाई देती हूँ माने निय सदस्यगा यह हमारे संबीधान के लागू हने का भी पचशतरवा बर्षगांट है इसी कालखन में आजादी के पचशतर बर्षगा उस्व अमृत महस्व भी संपन्न हुआ है इस दोरान देश भर में अनेक कार्य कर्म हुए देश ने अपने गुमनाम सतंत्रता सेनानियों को याद किया पचशतर सालवाद युआ पिढ़ी ने फिर सतंत्रता संग्राम के उस कालखन को जिया इस उस्व के द्वारान मेरी माती मेरा देश अभियान के तहत देश भर के हार गाउं की मिट्टी के साथ अमृत कॉलस दिल्ली लाया गया दो लाग से जदा सीला फलकॉम स्तापीद किये गए तीन करोड से जदा लोगों ने पौँच प्राणों की सोपत ली सत्तर हज़ार से जदा अमृत सरवर बने दो लाग से जदा दो लाग से जदा अमृत बातिकाओं का निर्मान हुआ दो क्रोर से ज़्यादा पेड़ पोधे लगाया गया 16 क्रोर से ज़्यादा लोगों ने तिरो रंगा के साथ सेल्फी अपलोड की अम्रूत उस्षब के दोरान ही कर्तब्य पत्पर नेताजी सुगाश चंद्रोबस की प्रतिमा स्थाफित की गई राजधानी दिल्ली में देश के आपतोक के सभी प्रधान मंत्रियों की समोर्पित म्यूजियों खोला गया सांति निकेतन और होईबला मंदीर वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में साम्मील हुई साहेब जादों की याद में बीरवाल दिवस खशिद हुआ भगवान विर्शामुन्डा के जन्म दिवस को जनजात्य गोरव दिवस खशिद किया गया विभाजन की विभिशिका को याद करते हुए 14 अगर्ष्ट को विभाजन विभिशिका स्मुरुति दिवस खशिद किया गया माननिय सदस्यगन बितावर्ष भारत के लिए एतिहासिक उपलवधियों से भरा हो रहा है इस दोरान देशबासियों का गोरव बढ़ाने माले अनेक पल आए दुनिया में गंभीर संकोटों के बीच भारत सोब से तेजी से विख्शित होती बड़ी अर्थवे वस्ता बना लागातार दो क्वाटर से भारत की विकास दो 7.5 प्रतिशत से उपर रही है भारत चद्रमा के दक्रिण धुरूपर जंडा फेराने वाला पहला देश बना भारत ने सफलता के साथ आदित्य मिशन लौंच किया 33.5 ला किलमेटर दूर अपनी सेटलाइट पहुंचाई अइतिहासिक G20 सम्मिलन के सफलता ने पूरे विश्व में भारत की भुमिका को सशक्त किया भारत ने S.I.E. खेलो में पहली बार 100 से अधिक मेडल जीते भारत को आपना सबसे वड़ा समुद्री पूल अटोल से तु मिला भारत को आपनी पहली नमो भारत ट्रेन तथा पहली अम्रुद भारत ट्रेन मिली भारत दुनिया से सबसे तेजी से 5G रोल आउट करने वाला देश बना भारत योई यारलाइन्स कमपानी ने दुनिया की सबसे बड़ी यारक्राप्ट डील की पिछले साल ही मेरी सरकर ने मीशन मोड में लाखों जुबाओं की सरकरी नोकरी दी है माननियों सदस्योगं बीते बारो महिने में मेरी सरकर अनेक महत्तोपुण विधयक लेकार भी आए ये विधयक आप सभी संग्सोट सदस्यों की सहयोग से आज कानून बन चुके है ये एशे कानून है जो विक्षिद भारत के संकल्गों की सिध्धी का मुझबूत आधार है तीन तीन दो सक बात नारिशक ती बंधन ओधी नियुम पारित करने के लिए मैं आपकी सराना करती है इस से लग तंत्रीक इस से लग सभा और विधान सभा के मोहिलाओं की ज्यादा भागिधरी सुरिश चीत हुई है ये ओमेनली डेवलोमेंट के मेरी सरकर के संकल्प को मुझबूत करता है रिफर्म, परफर्म और ट्रांस्पर्म के अपने कमिटमेंट को मेरी सरकर ने लगादार जारी रखा है गुलामी के कालखन में प्रेरित क्रिमिरल जास्टिस सिस्टम आप इतिहास हो गिया है आप दोंड को नहीं अपेतु न्याय को प्राथमिकता है न्याय सर्वपरी के सिधान तोपर नहीं न्याय संगीता देश को मिली है डिजिटल पर्सनल डेटा प्रोटेक्शन ओधिनियम से डिजिटल स्पेस और सुरक्षी तोप होने बला है अनुसंधा नेशनल रिशेर्च फांडेशन ओधिनियम से देश में रिशेर्च और इनोवेशन को बोल मिलेगा जामू और कास्मीर आरख्षन कानून से ओहां भी जनजात्यों समुदाय को प्रतिनी दिट्यों का अधिकार मिलेगा इस दोरान सेंट्रल इन्वर्सिटी कानून में भी संग्सोधन किया गिया इससे तेलेंगाना में समोक का स्वरोक का सेंट्रल ट्राइवल इन्वर्सिटी बनने का सरास्ता सुगों हुआ पिछले वर्ष शियस्तर अन्यव पुराने कानून को भी हटाया गया है मेरी सरकार परिख्याओं में होने वाली गड़वड़ी को लेकार जुगाओं की चिन्ता से अभगत है इसलिए एसे गलत तरीके को सक्ती के लिए नाया कानून बनाने का निन्यों लिया है माननिय सदस्यगन कोई भी राष्ट्रो तेज गोती से तभी आगे बढ़ सकता है जोब ओ पुराने चुनोतियों का पुरा परास्त करते हुए आपने ज्यादा से ज्यादा उर्ज्या भविश्व निर्मार में लगाए पिछले दोस बर्सों में भारत ने राष्ट्रो हीत में एसे उने कारियों को पुरा होते हुए देखा है जिनका इंतिजार देश के लोगों को दोसों कोंसे था राम मंदिर के निर्मार की आकंखा सदियों से थी आज ये सोज हो चुका है जामू कास्मिर से अर्टिकल 370 हटाने को लेकर संकाय थी आज यो इतिहास हो चुकी है इसी संक्सद ने तीन तलाक के विरूद कड़ा कानून बनाया है इसी संक्सद ने हमारे पड़ोसी देशों से आए पिरित अलपसंक्षकों को नागरिक देने वाला कानून बनाया मेरी सरकार ने वान देख वान पेंसोन की भी लागू किया जिसका इंतिजार चारोदो संक्षे था वार ओपी लागू हने के बाद आप तक पूर्व सनिकों को लगभग एक लाग करो रूपय मिल चुकी है भार्योतियो सेना में तेहली बार चीप अब डिफेंस टाफ की स्विनी जुकती भी हुई है माननियो सदस्योगन उतकर्मनिपणित को पबंधु दास की अमर पंक्तिया अशिम राष्ट प्रेमिकी भावना का सदा संग्चार करती है उन्होंने कहा था मिशो मरो देओ ए देशो माटी रे देशो बासी चली जानतु पिठी रे देशो रो स्वराज जो पत्थे गेते गाड़ो उरू तोहीं गोड़ी मरो मांग सो हड़ो और थार मेरा सरीर इस देख की माटी के साथ मिल जाए देश बासी मेरी पीट पर से चलते चल जाए देश के स्वराज पत्थ में जितनी भी खाईया है वे मेरी हाड मांग से पट जाए इन पंक्तियों में हमें कुत्तव्यों की पराकास्टा देखती है राष्टो सर्वपरी का आदर्स दिखाई देता है ये उपलब्दिया जो आज देख रही है और बीते दोस बर्सों की साधना का विश्थार है हमें सभी बच्पन से गरीबी हटाओ के नारे सुनते आ रहे हैं आप हम जिवन में पहली बार बड़े पेमानी पर गरीबी को दूर होने देख रहे हैं नीती आयोग के अनुसाथ मेरी सुरकर के एक दोसों के कार्योकाल में करीब 25 क्रोर देख बसी गरीबी से बाहर निकले हैं यह प्रते गरीब में नाया विश्वास जगाने वाली बात है जो 25 क्रोर लोगों की गरीबी दूर हो सकती है तो उसकी भी गरीबी दूर हो सकती है आज और थो बेवस्ता के बीभी नो आयामों को देखें तो यह विश्वास बढ़ता है कि भारत से ही दिशा में तो था से ही निन्नोई लेते हुए आगे बढ़ रही है बीते दोस बर्सों में हमने भारत को फ्राजाहिल 5 से निकल कर टोप 5 एकोनोमीज में सामिल होते देखा है भारत का निर्यात करीब 450 बिलियन डॉलार से बढ़कर 735 बिलियन डॉलार से अधिक हो गया है पहली की तुलना में FDI इद्धी गुना हुआ है खादी और ग्रामद्यों के उत्पादों की विक्री में चार गुना से अधिक की बुरुधी हुई है ITR फाइल करने वाले की संख्या करीब सोबा 3 क्रोर से बढ़कर लोग बोल सोबा 8 क्रोर हो चुकी है अब 78 दो गुना से भी कहीं अधिक है एक दोसक पहले देश में किबल कुछ सो स्टार्ट अप थे जो आज बढ़कर 1 लाग से अधिक हो गया साल में 94 हजर कमपानिय रेजिस्टर हुई थी पिछले वर्स ये संख्या एक लाग साथ हजर तक पहुंच चुके बिसेंबर 2017 में 98 लाग से लोग जिस्टी देते थे आज इनकी संख्या एक क्रोर चालिस लाग है 2014 से पहले के दोस बर्सों में लोग भोग 13 क्रोर बाहुन बिके थे पिछले दोस बर्सों में देश बासियों ने 21 क्रोर से अधिक बाहुन खरीदे हैं 2014 पंद्र में लोग भोग 2000 इलेक्ट्रिक बाहुन बिके थे जोबकि 2023 में डिसेंबर महातों की लोग भोग 15 लाग इलेक्ट्रिक बाहुन बिक चुके माननियों सदस्योगर बीते दोसक बे मेरी सरकान ने सूशासोन और पारिदर्शिता को हार बेवस्ता का मुख्यो आधार बनाया है इसी का परिणाम है कि हाम बड़े आर्थिक सुधारों के साखी बने है इस दोरान देश को इन्सल्वेंसी एंड बेक रूप्टिक सी कोड मिला है देश को जियस्ती के रूप में एक देश एक टाक्स कानून मिला है मेरी सरकार ने माइक्रो एकनोम की स्टाबिलिटी में भी सुनिस्चित की है दोस बस्तों में कापेक्स फाइब गुना बढ़कर दोस लाग प्रोर हो गया है साथी फिसिकाल डेफिसिट भी नियंत्रों भी में है आज हमारे फोरेक्स रिजर्फ सिक्सांडेट अरब डोलार से ज्यादा है आपारे बेंकिंग सिस्टम जो पहले बुरी तरह से चर्मराय था ओ आज दुनिया के सबसे मुझबूत बेंकिंग सिस्टम में से एक बना है बेंका एन पिए जो कभी डबल डिगिट में होता था ओ आज लगभग चार प्रतिसोधी है मेक इन इंडिया और आत्म निर्बर भारत अभियान हमारी ताकत बन चुकी है भारत आज दुनिया का दुसरा सबसे वड़ा मुबाईल फोन निर्बाद निर्याता है पिछले दोस्त एक दोसक के दोरान मुबाईल फोन मनुफेक्चरिंग में पांच गुना बढ़तरी हुई है पुछ साल पहले भारत खिलोना आयात करता था आज मेड इन इंडिया खिलोने निर्यात कर रहा है भारत का डिफेंस प्रोडक्शन एक लाक प्रोह रूपिय के पार पहुंच चुका है आज हैर भारतियों देश में बने एयारक्राप्ट केरियार आई एनेस विक्रांट को देखकर गर्व से भरा हुआ है लड़ा कुबिमान तेजोस आप हमारी बायुशना की ताकोद बन रहे हैं सी टू नाइन फाइब ट्रांसपर्ट एयारक्राप्ट का निर्मान भारत में होने जा रहा है आधुनिक एयारक्राप्ट इंजिन भी भारत में बनाया जाएगा उत्तर प्रदेश और तामिल नाडु में डीफेंस कोरिडर का विकास हो रहा है मेरी सरकर ने डीफेंस सेक्टर में नीजी छेत्रों की भागी धरी सुनिश्चित की है स्पेस सेक्टर को भी हमरी सरकर ने जुबा स्टार्टाप्स के लिए खोल दिया है मारोनिय सरकर संदस्योगन मेरी सरकर विल्थ क्रियेटर का सन्मान करती है तो था भारत के प्राइबेट सेक्टर के सामुर्थ वर बिश्वास करती है भारत में बिजनेस का ना आसान हो इसके लिए उपयुक्त माहोल रहे इस पोर भी मेरी सरकर लगतर काम कर रही है इज अब डूइंग बिजनेस में लगतर सुधार हो रहा है बीते कुछ बर्सों में 40 हज़र से ज़्यादा कम्प्लियांस को हटाया जा या स्वरोल किया गया है Companies Act तो था Limited Liability Partnership Act में 63 प्रावधना को उपराद की सुची में बाहर किया गया है जोन विश्वास ओधिनियम द्वारा 183 प्रावधना को उपराद की स्रेणिम से बाहर किया गया है ओदालोत के बाहर विबादों को सुहाद्ध पुरुन सुमाधान हेतु मज्धोस्तोता पर कानून बनाया गया है बोन और परियागरण विभाग से क्लियरांस मिलने में जहां 600 दिन लगते थे वहाँ आज 25 दिन से भी कम समय में लगता है फेसलेस आसेस्मेंट योजोना से टाक्स बेवस्ता में और परिदोस्ता आई है माननिय सदस्योगों हमारे MSME सेक्टर को भी रीफोर्म्स का बहुत अधिक लाव हो रहा है आफ और वह गोथ है कि हमारे MSME में आज क्रोरों देशवासी काम कर रहे है MSME और लोगू उद्योमियों को सोशक्त काने के लिए मेडिश और कर पूरी प्रतिपधता से काम कर रहे है MSME की परिवासा का बिष्तार किया गया है नई परिवासा में निवेश और तार्न अवर को समाहित किया गया है आज उद्योम और उद्योम आसिस्ट फोटल पर लोगबग साड़े तीन क्रोर MSME रेजिस्टार्ड है बीते बर्सों में MSME के लिए क्रेडिट गरेंटी स्कीम के तहट करीब पांच लाग क्रोर की गरेंटी सिक्रूती किये गया ये 2004 से पहले के दस्षक से 6 गुनाव अधिक है माननियो सदस्योगन मेरी सरकार का एक और बड़ा रिफर्म डिजिटाल इंडिया का निर्माड है डिजिटाल इंडिया ने भारत में जीवन और बिजनेस दोनों को बहुत आसान बना दिया है आज पूरी दुनिया मनती है कि ये भारत की बहुत बड़ी उपलब्दी है विक्सित देशों में भी भारत ऐसा डिजिटाल सिस्टम नहीं है गाओं में भी समयन्यों खरीद बिक्री डिजिटाल तरीके से होगी ये कुछ लोगों की कुलपना से भी परे था आज दुनिया के कुल रियल ताइम डिजिटाल लेंदेन का 46% भारत में होता है पिछले मेने यूपियाई से रेकोर्ड 5200 को ट्रांजक्शन हुई है इसके तहट आठरा लाग प्रोर रुपिया का रेकोर्ड लेंदेन हुआ है दुनिया के दुसरे देस भी आज यूपियाई से ट्रांजक्शन की सुविधा दे रही है डिजिटाल इंडिया के कारण बेंकिंग आसान हुई है और लेंदेन भी सरोड हुआ है जोन्धोन आधार मोबाईल की क्रिशोक्ति से भ्रोष्टाचार बोर लागाम लगने में मोदोत मिली है मेरी सरकार आप तो 34 लाग प्रोर रुपिया डिवी टीक से ट्रांसपर कर चुके है जोन्धोन आधार मोबाईल के कारण करीब दोस करोर फरजी लावर्थी सिस्टम से बाहर किये गए है इसे पौने तीन लाग रुपिया गलत हाथों में जाने से बचे है बीजी लोकोर की सुबिधा भी जीवन का आसन जीवन को आसन बना रही है इसमें अभी तोक यूजर्स के 6 बिलियन से ज़्यादा डोकुमेंट्स जारी हुई है आयुस्मान भारोत हेल्थ एकाउंट के तहुत लोग बोग 53 क्रोण लोगों की डीजीटाल हेल्थ आईडी बन चुकी है बानन्य सद्रश्यगण डीजीटाल के साथ साथ फिजीकल इंफ्रस्ट्रक्चर पर भी रेकोर्ड निवेस हुई है आज भारोत में एशा इंफ्रस्ट्रक्चर बन रहा है जिसका सोपना हार भारोतियों देखता था पिछले दोस बोर्शों के द्वारान गाउं में पोने 4 लाग किलोमेटर नहीं सोड़के बने हुई है नाशनाल हाई हुए की लंबाई 90,000 किलोमेटर से बढ़ कर 1,46,000 किलोमेटर हुई है होरलेन नाशनाल हाई हुए की लंबाई धाई गुना बढ़ है हाई स्प्रीड कोरिडर की लंबाई 500 किलोमेटर थी जो आज 4,000 किलोमेटर है एयारपोर्ट की संख्या चोस्तरी से दो गुना बढ़ कर एक सो उन्चास बचुकी है देश के बड़े बंदरगाव और कार्गो हैंडलिंग केपासिटी दो गुना हो गई है ब्रोड बैंड इस्तमाल करने वालों की संख्यास में चोदो गुना बढ़त्री हुई है देश को लोगबग दो लाग गाओं पंचायत को अप्टिकल फाइबर से जोड़ा जा चुका है जाल लाग से वधी कॉमन सर्विस सेंटरल भी खुले हैं जो रोजगर का बड़ा माजधम बने हैं देश में दो सजर किलो मेटर ग्यास पाइपलाइन भी बढ़ाई गई है वान नेशन वान पावर ग्रीट से बिजली की बेवस्ता में सुधार हुआ है वान नेशन वान गैस ग्रीट से गैस आधारी और्थो बेवस्ता को बॉल मिलत रहा है सिर्फ पांच सेहरों तोक सिमित मेट्रों की सुभिधा आज 20 सेहरों में है 27,000 किलोमेटर से ज़्यादा रेलिवे ट्राक बिचाए गई ये कोई विक्सित देश के कुल रेलिवे ट्राक की लॉंबाई से भी ज़्यादा है भारत रेलिवे के सोथ प्रतिसोथ इलेट्रिफिकेशन के बहुत निकट है इस दोरान भारत में पहली बार सेमी हाई स्पीड ट्रेंड शुरू हुई है आज 39 से ज़्यादा रोड्स पर बंदी भारत ट्रेंड चल रही है अमरुद भारत स्टेशन योजोना के तहट 1300 से ज़्यादा रेलिवेट स्टेशनों का काया कल्फ हो रहा है माननियों सदस्योगन मेरी सरकार मानती है कि विक्षित भारत की भव्यों इमारत चार्ज मोजबूत स्थम्बो पर खड़ी होगी ये स्थम्बो है जुगा सक्ति, नारी सक्ति, किसान और गरीब देश के हार हिस्से हार समाज में इन सभी की स्थीती और सपने एक जैसे ही है इसलिए इन चार स्थम्बो को सोशक्त करने के लिए मेरी सरकार निरंतर काम कर रही है मेरी सरकार ने टाक्स का बहुत बड़ा हिस्सा इन स्थम्बो को मजबूत बनाने पर खर्च किया है चार करोर दोसलाग गरीब परिवार को अपना पक का घर मिला इस पर लगभग छेला करोर रुपया खर्च किये गे लगभग ग्यारो करोर गरामिनों परिवारों तो पहली बार पाईब से पानी पहुंचा है इस पर चारला करोर रुपया खर्च किया जा रहे है हाल ही में दोस्क्रोर उज्यला के ग्यास कोनेक्शन पूरीख हुई है आज इन लावार्त्य बेहनों को बहुत सस्ती ग्यास भी देज जा रही है इस पर भी सरकारद्वारा धाई लाग क्रोर रुक्या खर्च किये गए है करोना काल से ही असी क्रोर देशपासियों को मुक्त रासन दिया जा रहा है आप इसे आने बाले पांच बर्शों के लिए आगे बढ़ाया गया है आप इस पर ग्यारोला क्रोर रुपिया और खर्च होने का अनुवान है मेरी सरकर का प्रयास है कि हार योजोना का तेजी से सेचुरेशन हो कोई भी लभार्ती बंचीत ना रहे इसके लिए पंद्रो नवेंबर से बिक्सित भारत संकुर्प जात्रा चल रही है अभी तक इस जात्रा से करीब 19 करोर देशबासी जूड चुके है माननिय सदस्योगन बीते बर्स में विशो ने दो बड़े जुद्धो देखे और कुरोना जैसे बोईसिक महामरी का सामना किया ऐसे बोईसिक संकुटों के वावजूद मेरी सरकर ने देश में मेहगाई को काबू में राखा सामना भारतियों का बोज नहीं बड़ने दिया दो हजार चोदा से पहले के दोस बर्स में ओसोत मेहगाई दोर आट प्रतिसद से अधिक थी पिछले दोसकों में ओसोत मेहगाई दोर पांच प्रतिसद प्रतिसद रही मेरी सुरकर का प्रयास रहा है कि संपन्दों देश बासी की जेव में अधिक से अधिक वचत कैसे हो पहले भारत में दो लाक रुपिया की आई पर टाक्स लग जाता था आज भारत में साथ लाक रुपिया तोक की आई पर भी टाक्स नहीं लग जाता टाक्स छूट और रिफर्म्स के कारों भारत के टाक्स प्यास को दो साल में करीब धाय लाग प्रो रूपया की वोचोत हुई है आयुस्मान योजोना के अलाव अभी केंद्र सरकार विभिन्न होस्पिटाल में मुफ़त इलाज की सुभिथा देती है इससे देश के नागोरिकों के साढ़े तीन लाक क्रो रूपया खर्च होने से बचे हैं जो नो सोधी केंद्रों की बज़ेश से मरीजों के करीब 2800 क्रो रूपया खर्च होने से बचे है === कोरोनारी स्टेंट्स गुट्डे के इन्प्लांट्स तो था केंसेर की दावाओं की कीमत भी कम की गई हैं इससे मरीजों की हार वर्ष लगभख 37,000 करोर रूपया की पच्छत हो रही है मेरी सरकर किड्नी के मरीजों के लिए मुफ़त डाइलिसिस का अभियान भी चला रही है इसका लाव प्रतिवर्ष 21 लाख से ज़्यादा मरीज उठा रहे है इसके प्रतिवर्ष इन एक लाख रूपया खर्च होने से बचे है गरीबों को सस्ता राशन मिलता रहे इसके लिए मेरी सरकान ने पिछले दौसक में करीब 20 लाख करोर रूपया खर्च किये है भारतियों रेल में जात्रा के लिए रेलुये प्रतेक्ट टिकट फर करीब 25 प्रतिसों डिसकाउंट देते हैं इससे गरीब और मज़मबर के जात्रियों को हार बर साथी हज़ार करोर रूपया की बचट होती है गरीब और मज़मबर को कौम की मतपर हावाई टिकट मिल रहे है उडान जोज़ना के अंतरगत गरीब और मज़मबर को हावाई टिकटों पर तीन हज़ार करोर रूपया से जादा की बचट हुई है LED वर्ल्ड की जोज़ना के कारण बिजली के बोलों में 20,000 करोर रूपया में अधिक बचट हुई है जीवन जोती बिमा जोज़ना और सुरोख्या बिमा जोज़ना के तहट गरीबों को 16,000 करोर रूपया से जादा की क्लेम रासी मिली है माननिय सदस्चगण नारिशक्ति का समर्थ बढ़ाने के लिए मेरी सरकार हार स्तर पर काम कर रही इस बर्ष की गणतंत्र दिपस परेट भी नारिशक्ति के लिए समर्पित थी इस परेट में दुनिया ने हमारी बेटियों के समर्थ की जलक देखी मेरी सरकार ने जल, स्थल, नौव और अंतरिक हार तरक बेटियों की भुमिका का बिश्तर किया है हम सब जानते हैं कि मोहिलाओं के लिए आर्थिक सतंत्रता के क्या मायने है मेरी सरकार ने मोहिलाओं की आर्थिक भागिदारी बढ़ाने के लिए निरंतर प्यास किये हैं आज लगभग दोस क्रोर मोहिलाएं सोयंग स्वायोता समुह से जुड़े चुके हैं इन समुह को आठ ला क्रोर रुपया बेंकलोन और चालिस अज़र क्रोर रुपया की आर्थिक स्वायोता दी गई हैं मेरी सरकार दो क्रोर मोहिलाओं को लगपती दिदी बनाने का अभियान चला रहे हैं नमों ड्रोन दिदी जोजोना के तहत स्वामुह को पंद्रहज़र ड्रोन उपलुपत कराये जा रहे हैं मात्रुत अवकास बारो सब्ताह से पढ़ागार चब्वी सब्ताह का नेज से देश की लाकों मोहिलाओं को बहुत मदद मिली है मेरी सरकान ने मोहिलाओं की पहली बार सोशोस्त्र बोलों में पर्मानेट कोमिशन दिया गया है पहली बार सोईनिक्स स्कूलों और राष्ट्यो रख्या अकाडेमी में मोहिला केडेट्स के प्रवेश दिया गया है आज मोहिलाओं फाइटर पाइलोट भी है और नोसेना के जहाज को भी पहली बार कमंड कर रहे हैं मूत्र जोज़णा के तहट जो चालिस करोर से जादा लोन दिये गये हैं उनमें करीब 31 करोर से जादा लोन मोहिलाओं को मिली है इस जोज़णा से लाब लेकर करोरों मोहिलाओं ने 100 रोजगार सुरू किये हैं माने नहीं 110 चोगण मेरी सरकार आज खेती को अधिक लावकरी बनाने पर बोल दी रही है हमारा ये प्रयास है कि खेती में लगात कौमों और लाव अधिक हो मेरी सरकान ने पहली बार दोस क्रोर से अधीक छोटी किसानों को भी देश की कुरूशी निती और जो जो ना में प्रमुक था दी है पी एम किसान सौनमान निधी के तहट आप तो दो अलाक अश्य हजर क्रोर रूपया किसानों को मिल चुके हैं दोस सालों में किसानों के लिए व्येंक से आसान लोन में तीन गुना बुरुदी की गई है प्रधान मंत्री फोसल भी मजो जोना के तहट किसानों ने तीस अजर क्रोर रूपया प्रीमियम भरा इसके बदले उन्हें देड़ लाक रूपया का क्लेम मिला है पिछले दोस बर्सों में लोगबोग अठरा लाक रूपया एमेस-पी के रूप में धान और गेहों की खेती क rethink अन्ने वाले किसानों को मिले हैं यह 2014 से पहले के दोस सालों की तुलोना में धाय गुना उधीक है पहले तिल्हों और दोल्हों खुसोलों की सरकारी खरीदी नहीं की बराबर थी पिछले दोसकों में तिल्हों और दोल्हों की खेती करने वाले किसानों को MSP के रूप में सोबा लाग क्रो रूपया मिले हैं यह मेरी ही सरकर हैं जिसने पहली बार देश में कुरुसी नीरियत नेति बनाई हैं इस से एगरिकलजर एक्सपर्ट 4 लाग क्रो रूपया तोग पहुचा हैं किसानों को सस्ती खाद मिले इसके लिए दो सालों में ग्यारो ला क्रों रूपिया से अधिक खर्च किये गए हैं मेरी सरकार ने पूने दो लग से ज़्यादा प्रधानमुंत्री किसान समुरुदी केंद्र स्तापित किये हैं अभी तक लोगबोग आठथजार किसान उत्पादक संगो एप्पियोब बनाए जा चुके हैं मेरी सरकार क्रिशी में सोहोकरिता को बढ़ावा दे रहे हैं इसके लिए देश में पहली बार सोहोकरिता मंत्राणोय बनाया गया है सोहोकरी छेत्र में दुनिया की सबसे वड़ी आनाज भंडार और जोजना शुरू की गिया है जीन गाउं में सोहोकरी समीतिया नहीं है वहां दो लग समीतिया बनाई जा रही है मस्चो पालन चेत्रों में 38,000 प्रो रूपिया से अधिक की जोजनाई चलाई जा रही है जिसके कारण मस्चो उत्पादन पिछले दो साल में 95 लाक मेट्रिक टोन से बढ़ कर 175 लाक मेट्रिक टोन यानी लोग बग दो गुना होगिया है इनलाण फिशारीश का उत्पादन एक सट लाक मेट्रिक टोन से बढ़ कर 131 लाक मेट्रिक टोन हो गया है मस्चो पालन चेत्रों में निर्याद पित 30,000 क्रो रूपिया से बढ़ कर 64,000 क्रो रूपिया तक यानी दो गुनी से ज़्यादा बढ़ा है देश में पहली बार पोशुपालों को और मोचुआरों को किसान क्रेडिट कार का लाप दिया गया है पिछले दोसकों में प्रति ब्यक्ति दूद उपलब धोता 40% बढ़ी है पोशुओं को खुर्पों का और मुपों का बिमारियों से बचाने के लिए पहली बार मुख्त टिका करोण अभिजन चल रहा है आप तो चार चरोणों में 50 करोड से ज़्यादा टिका पोशुओं की दिये जा चुके हैं मानोनिय सद्धस्योगन जनों को लिए जितनी भी जजनाई है यह सिर्फ सुभी धाएं भर नहीं है इसका देश के नागरिकों के पूरी जीवन चक्रों पर सकरात्म का सर पढ़ रहा है बिभिन्न सरकारी और गेर सरकारी संस्ताओं द्वारा मेरी सरकार की जो जनाओं के प्रभावों का अध्धोयन किया गया है इसके परिणाम बहुत ही प्रभावकरी है और गरिबे से लोट रहे हैं दुनिया के हार देश को प्रेरित कर रहने वाले है बीते बस्तों में बिभिन्न सरकारी संस्ताओं के अध्धोयन में सामने आया है कि ग्यारो क्रोर सोचालों के निर्मान और खूले में सोच बौंध होने से उनेक बीमारियों की रोक्थाम हुई है इससे शहरी छेत्र के हार गरीब परिवार को इलाजपर प्रतिवर्स साठ्य हज्जा रुपिया तोक की बोचोत हो रही है पाईब से सुद्ध पेयोजल मिलने से भी प्रतिवर्स लाखों बच्चों की जान बच रही है पीए मावाज जजनापर हुई अध्धयन के अनुसार पक्के घर से परिवार की सामाजी क्रतिष्टा और गरिमा बढ़ी है पक्के घर में बाचों की पढ़ाई बहतर हुई है और ड्रोप आउट की दोर में कमी आई है प्रधानमंति सुरोखित मात्रुत्तो अभियान के बज़से आज देश में सोट प्रतिशत सोंस्तागत प्रसव हो रही है इस बज़से माता मुरुत्तु दोर में भी भारी गिरावट आई है एक और अध्यान के अनुसार उज्जोला जोजोना के लावार्ति परिवार में गरीब बीमारी की घटना में कम आई है मानोनिय सदस्यगन मेरी सरकार मानोव के नरिद विकास पर बोल दे रही है हमारे लिए हार नागरिक की गरिमा सर्व परी है एही समाजीक न्याय की हमारी अवधारना है भारत के सम्भिधान के हार अनुछेत का संदेश भी एही है हमारी यहां लंबे समयतक्सिप अधिकारों पर चर्चा होती थे हमने सरकार के कतब्यों पर भी बोल दिया इससे नागरिकों में भी कतब्यों भाव जागा आज अपने-अपने कतब्यों के पालन से हार अधिकार के गरेंटी का भाव जागरूत हुआ मेरी सरकार ने उनकी भी सूदली है जो आप तो विकास की धारा से दूर रहे है एसे हजारों आधिवासी गाउं है जहां बीते दोस बोसों में पहली बार बिजली और सोड़क पहुंची है लाखों आधिवासी परिवारों को आप जाकर पाइप से सुध पानी मिलना शुरू हुआ बिशेश अभियान के तहट मेरी सरकर हाजारों आधिवासी बहुल गाउं में 4G इंटरनेट सुभिधावी पहुंचा रही है बंधन केंद्रों की स्टापना और 90 से ज़्यादा बोन उपोच पर MSP दिये जाने से आधिवासीयों को बहुत लाव हुआ है मेरी सरकर ने पहली बार जोनोजातियों में भी सोब से पिछरे जोनोजातियों को की सूद ली है उनके लिए लगववव 24.000 करोर रुपया की PM जोनमन जोजोना बनाई है आधिवासी परिवार में औनेग पीढियां सीकल सेल अनेमियां में पीढिद रही है पहली बार इसके लिए राष्टियों मीशन शुरू किया गया है आप तो लोगववव 1.40.000 लाग लोग की जांच की हो चुकी है दिग्दान जोनों के लिए भी मेरी सरकर ने सुगप्यों भारत अभिजन चलाए है साथ ही भारतियों सांकेतिक भासा में पठो पोसों के उपलुप्त कराई है ट्रंजेंडर को समाज में सुनमान जनक स्तान दिलाने और उनके अधिकारों के सुरुक्षण है तो भी कानून बनाए है मानोनिय सदस्चगण हमारी यहां विश्वकर्मा परिवारों के बिना दोनिक जीवन की कलपना भी मिश्किल है ये परिवार पिड़ेद और पुड़े अपने कोशोल को आगे बढ़ाते हैं लेकिन सरकारी मदद के अभाब में हमारी विश्वकर्मा साथी बुरी स्थीति से गुजर रहे थे मेरी सरकार ने एसे विश्वकर्मा परिवार को भी सूद ली है अभी तो पीएम विश्वकर्मा जो जोनाम से 84 लाग से ज्यादा लोग जूट चुके हैं रेठी, ठेले, पुटपात पर काम करने वाले साथी भी दोसों को से अपने हाल पर छोड़ दिये गिये थे मेरी सरकार ने पीएम सोनी धी जो जोना दोरा उनको बेंकिंग से जोड़ा इस जो जोना के तहट आप तोक 2000 प्रो रूपिया से अधिक की राशिक के रून दिया जा चुका है सरकार ने इन पर भरशा करते हुए बीना कोले लेटेरल के रिण दिया है इस भरशे के मजबूत करते हुए अधिकांस लोकों ने रून भी वापज किया है अगली किस्त का भी लाब उठाया है इस जो जना के अधिक तर लाबार्थी दलित पिछडे आदिवासी और महिलाए है मानेनिय सदस्यगन सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास के मंत्र पर चल रही मेरी सरकार समाज के हार बर्गों को उचीत अपसर देने में जूटी है पहली बार समाजन बर्गों के गरिवाँ को आरोख्षण की सुभिता दी गई है मेडिकाल में ग्राजुएशन और पस्ट ग्राजुएशन के लिए ओबीसी के केंद्रियों कोटे के तहत दाखिली में 27 प्रतिसत आरोख्षण सुनी स्चीत किया गया है राष्टियों पिछला बर्ग आयक को संब्य धनिक दर्जा दिया गया है मेरी सरकान ने बाबा साहिब आमबेट कर से जुड़े पांच थानों को पंचतित्थ के रूप में विक्षित किया आज देश भर में आदिवसी सोतंत्रोता सेनानियों के लिए समोर पित दोस संग्रहलों बनाया जा जा रहा है माने निया सदस्चगन मेरी सरकान ने एई से छेत्रों की कि भी पहली बार विकास से जोड़ा है जो दोसों को तो उपेखीत रहे हमारी सिमाओं से सटे गाओं को देश का उन्तिम गाओं मना जाता था मेरी सरकान ने उन्हें देश का पहला गाओं बनाया इन गाओं के भीकास के लिए भाइबरांट विलेज प्रोग्राम सुरू किया है अंडवान निकबार और लख्य दिप जेसे हमारी दूर सुदूर के दिप समोह भी विकास से बन्चित थे मेरी सरकान ने इन दिपों में भी आधुनिक सुविधाओं का निर्मान किया ओहां सोड़क, हावाई जातायत और तेज इंटरनेट की सुविधाइश कहुंचाई कुछ सब्ता पूर वही लख्य दिप को भी अंडर वाटर अप्टिकल फाइबर से जोड़ा गिया है मेरी सरकार दोरा आकांखा जीला कार्योक्रम के तहट देश के सो से अधिक जीलो में विकास का प्राथमिकता दी गई है इस कार्योक्रम की सफलता को देखते हुए मेरी सरकार ने आकांखा ब्लोक कार्योक्रम भी शुरू किया है इसे देश के उन ब्लोक्स में विकास्प और विशेश जोर दिया जा रहा है जो पीछे छुट गए है माननिय सदस्योगन मेरी सरकार आज पूरी सिमा पर मोडर्न इंफ्रास्ट्रक्चर बना रही है एक काम बहुत पहले ही प्रातमिक्ता के आधर पोर हो जाना चाहिए था आतंग बाद हो या विश्तर बाद हमारी सनाए आज जेशे को तेशा इनीती के साथ जवाब दे रही है मेरी सरकार ने नशनल क्वांटम मिशन भी सिक्रूत किया है क्वांटम कम्पूटिंग नई दोर की दिजिटल व्यवस्ता बनायागा इस छेत्र में भारत आगे रही इसके लिए काम सुरू हो चुके माननिय सोदस्चगण मेरी सरकार भारत की युवाशक्ती की सिख्या और कोशल विकास के लिए निरंत और ने कदम उठा रही है इसके लिए नई राष्ट्य सिख्यानिती बनाएगे और उसे तेजी से लागू किया जा रहा है राष्ट्य सिख्यानिती में मात्रुभासा और भारत्य भासाओं में सिख्या पर बोल दिया गया है इंजिनियरिंग, मेडिकाल, कानून जेसे विशोयों की पढ़ाई भारत्य भासाओं में प्रारुम कर दी गई है श्कूली सिख्या में गुणबत्ता लाने के लिए मेरी सरकार 14 हज़ार से ओधिक पीएम श्री बिद्दालेयों पर काम कर रही है इन में से 6 हज़ार से ओधिक बिद्दालेयों सुरू हो चुके है मेरी सरकार के प्रयासों से देश में ड्रोप आउट रेट कौम हुआ है उच्चो सिख्या में छात्राओं के दखिले जादा हो रही है अनुसुचित जाति के बिद्दातियों के नामांकोन में लोगभग 44 परसंट पूर्थी हुई है नामांकोन में अनुसुचित जानोजाति के बिद्दातियों की 65 परसंट और OBC के बिद्दातियों को 44 परसंट अधिक ब्रुति हुई है इनोवेशन को पढ़ा देने के लिए अटल इनोवेशन मिशन के अंतरगत 2000 और अटल तिंक्रेंग लेव स्तापित के गे इसमें एक रोर से ओधिक विद्दाति जुड़े हैं साल 2014 तक देश में साथ एम्स और 390 से भी कौम मेडिकाल कोलेश थे ओही पिछले दोसोंग में 16 एम्स और 315 मेडिकाल कोलेश थापित किये गे पिछले दोसक में एम्बीबेस की सीटों में दोगुना से भी अधिक की बुरुधी हुई है परियोटन चेत्रों जुबाओं के लिए जोजगार देने वाला एक बड़ा सेक्टर है मेरी सरकान ने बीदे दोस बर्सों में परियोटन के चेत्रों में अबुत पुर्वो काम किये हैं भारत में घेरेलू टूरिस्ट की संख्या के साथ ही भारत आने वाले बीदेशी परियोटन को की संख्या भी बड़ी है परियोटन के चेत्रों में जो बुरुधी हो रही है इसका कारण भारत की बड़ती साख है आज दुनिया भारत के को देखना और जानना चाहती है इसके अलावा सांदर कोनेक्टिविटी विक्षेत होने के कारण भी परियोटन का दाइरा बढ़ा है जगा जगा यारपोट बनने से भी बहुत फाइदा हो रही है नौर्टिस्ट में आज रेकोर्ड संख्या में टूरिस्ट कोंच रही है आंडावन निकबार और लख्या दिप को लेकार उससा होच्चरम पर है मेरी सरकान ने देश भर में तीर्थ और अईतिहासिक स्थोलों के विकास पर बॉल दिया है इससे अब भारत में तीर्थ जात्रा आसान हुई है ओही दुनिया भी भारत में हेरिटेज टूरिजिम को लेकार आकरसित हो रही है बीते एक बस में साड़े आठ क्रोर लोग कासी गई है पांच क्रोर से अधिक लोगों ने महाकाल के दर्सन किये है उनिक उनिस लाग से अधिक लोगों ने क्यदार धाम की जात्रा की है ओज़धा धाम में ही प्राण प्रतिष्टा के बाद पांच दिनों में ही तेरा लाग च्रोधाणू दोर सन कर चुके है पूर्वपस्ची मुतर दखिन भारत के हार हिस्चे में कित्थ स्तलप और सुविधाओं का अभूद पूर्वबिष्टार हो रहा है मेरी सरकार भारत को मीटिंग और प्रदर्शनी से जुड़े सेक्टर में भी अग्रोणी बनाना चाहती है इसके लिए भारत मंडम पम और योशो भूमी जैसा इंफ्रास्ट्रेक्टर बनाया जा रहा है आने वाले समय में तूरिजिम रोजगार का एक बहुत बड़ा मजधोम बने गए मानन या सदस्योगन देश की जवासक्ति को कोशल और रोजगार से जड़ने के लिए हम स्पोर्ट्स एकोनोमी को मजबूत कर रहे है मेरी सरकार ने खेलों और खिलाडियों को अभूत पूर्बो मदद दी है आज भारत एक बहुत बड़ी खेल सक्ति बनने को की और अग्रसर हो रहे है खिलाडियों के साथ ही आज हम स्पोर्ट्स से जुड़े दूसरी छेत्रों पर भी बॉल दे रहे हैं आज नेसलार्ट स्पोर्ट्स इंवर्सिटी बन चुकी है देश में हमने दोर्जोनों सेंटर अब एक्सलेंस बनाए है इससे स्पोर्ट्स को एक प्रोफेस्वन के रूप में चुनने का अफसर जुबाओं को मिलेगा खेल उपकरोन से जुड़े इंडस्ट्री को भी हर प्रोकर की मदद जीद दी जा रही है बीते दोस्ट गोर्षों में भारत ने उनेक खेलों से जुड़े इंटरनेशनल स्पोर्ट्स इवेंस का सांधार आयो जुन किया देश के जुबाओं में कुत्व्योबोद और सेवा भाप का बिस्तर करने के लिए मेरा युवा भारत संगोठोन बनाया गया है अभी तोग इस संगोठोन से लोगवग एक क्रोर जुबा जुड़ चुके है मानोनियो सदस्योगन संकरमन काल में एक मजबूद सरकार होने का क्या मतलब होता है यह हमने देखा है बीते तीन वर्सों से पूरी दुनिया में उथल फुथल मची हुई थी है दुनिया के अलग-अलग इसो में दरार पड़ गए है इस पठिन दोर में मेरी सरकान ने भारत को विश्व मित्रों के रूप में स्तापित किया है बिश्व मित्रों के भूमिका के कारोण ही आज हम गलोबाल साउथ की आवाज बन पाए है बीते दोर्सों में एक और पुरानी सोच को बदला गया है पहले डिप्लोमासी से जुड़े कार्योक्रम को दिल्ली के गलियरी तो की सिमित्रा खा जाता था मेरी सरकान ने इसमें भी जनता की सिधी भागिदरी सुनीशित की इसका एक बेहतरीन उदारन भारत द्वारा जी ट्वन्टी अध्योक्ता के द्वारान देखा गया है भारत नी जी ट्वन्टी को जिस प्रकार जनता से जोड़ा ओशा पहले कभी नहीं था देश भर में हुए कार्योक्रम के जरिये भारत के बास्तविक सामथ्थो से दुनिया का परिचोई हुआ जमिकस्मीर और नोर्टीस्ट में पहली बार इतने बड़े अंतराश्ट यो कार्योक्रम हुए पूरी दुनिया ने भारत में प्यो एतिहासिक G20 समेलन की प्रसंसा की एसे बंटी हुए महलो में भी एकमत से दिल्ली घुषणा पत्र जारी होना एतिहासिक है उइमेल लेड डेवलोप्मेंट से लेकार पर्यावरण के मुद्धोपर भारत का भीजन दिल्ली घुषणा पत्र की नीव बना हामारे प्रयासों से G20 में अप्रीकान यूनियोन के 2727 कभी सराहा गया है इसी समिलोन के द्वारन भारत मिडिलिस्ट यूरोप करीडर के निर्मान को की घुषणा हुई है ये करीडर भारत के समुद्धिक समुर्थों को और सोशक्त करेगा ग्लोबाल वायोफ्यल आलाइंस का लौच होना भी बहुत बड़ी घटना है इस प्रकर के कदम बोईसिक समझसाओं के समाधान में भारत की भूमिका का बिस्तार कर रहे हैं मानोनिय सदस्यगोन मेरी सरकरने बोईसिक बिबादों और संगर्षों के इस दोरे में भी भारत के हीतों को मुझभूति से दुनिया के समने रखा है भारत की बीदेश नीती का दाइरा आज अतित की बीदेशों से कहीं आगे बढ़ चुका है आज भारत अनेक बोईशिक संगठोनों का सुन्मानित सद्धस्यों है आज आतंकबाद के खिलाप भारत दुनिया के एक प्रमुक आवाज है भारत आज संकठ बेफशी मानवता की मदद के लिए मोजबूते से पहल करता है दुनिया में कहीं भी संकठ आने पर भारत वहां तेजी से पहुँचने का प्रयास करता है मेरी सौरकर ने दुनिया भर के काम कर रहे हैं भारतियों में नाया भरत सा जगाया है ओपरसनल गंगा ओपरसनल कमेरी और बंदे भारत जेसे अभियान चला कर जहां जहां संकठ आया वहां से हार भारतियों को हम तेजी से शुरुख की तो आपस लेकर आए मेरी सौरकार ने योग, प्राणायाम और आयूर्वेद की भारतियों परंपरा को पूरी दुनिया तो पहुंचाने के लिए निरंतर प्रयास किये किछने वर्ष स्वंजूत राष्ट्र संगों के मुख्खालोई में 135 देशों की प्रतिनी धित्तों ने एक साथ जोग किया योग किया ये अपने आप में एक नाया रेकोड है मेरी सरका ने आयूस पद्धतियों के विकास के लिए एक नाया मौनताड़ाय बनाया है विश्व स्वास्तो संगोठोन का पहला ग्लोबाल सेंटर फो ट्राडिशनल मेडिसिन भी भारत में बन रहा है मानोनियों सर्दस्योगों सब्ध्यताओं के कालखंड में एसे पढ़ाव आते हैं जो सदियों का भविश्व तोई करते हैं भारत के इत्यास में भी एसे उने एक पढ़ाव आये इस वर्ष 22 जानुवारी को भी देश ऐसे ही एक पड़ाव का साख्की बना देश सदियों की प्रतिख्या के बाद और जजधा में राम लोला अपने भव्यों मंदिर में विराजी यह क्रोरों देश बासियों की इच्छा और आस्ता का प्रस्ण था जिसका उत्तर देश ने पूरी स्वद्भाप के साथ हो जा है मानोनियों सदस्यगोन आप सभी क्रोरों भारतियों की आकांखाओं के प्रतिनी थी है आज जो जुबा स्कूल कोलेज में है उनके सपने बिलकुल अलग है हाम सभी का ये दाइट तो है कि अमरुद पीढ़ी के सपनों को पूरा करने में कोई कोशर बाकी ना राए दिक्सित भारत हमरी अमरुद पीढ़ी के सपनों को साकार करेगा इसलिए हम सभी को एक साथ मिलकार संकुल्पों की सिद्धी के लिए जूडना होगा मानोनियों अटल जी मानोनियों सदस्यगोन श्रदियों अटल जी ने कहा था आपनी धेव जात्रा में हम कभी रुक नहीं किसी चुनोती के समुक कभी जुके नहीं मेरी सरकार एक सोचारीश कर देशबासियों के सपनों को पूरा कान्ने की गरेंटी के साथ आगे बढ़ रही है मुझे पूरा विश्वा से कि ए नाया संग्षत भवन भारत की धेव जात्रा को निरंत और उर्जा देता रहेगा नहीं और सोस्तो पुरोंपुरा बनाएं बोर्श दो हजार सुच्चालिस को देखने के लिए आपने साथी तोब इस सोदोनों में नहीं होंगे लेकिन हमारी बिराशत ऐसे होनी चाहिए कि तोब की पिढ़ी हमें याद राखे आप सुभी को बहुत बहुत सुपकमना है धन्यवाद जोई हीं जोई फाराथ